हम सभी जानते हैं कि पानी हमारे लिए कितना जरूरी है ये न केवल हमारे प्यास पुचाता है बलकि सरीर को हाइटिट करता है और हेल्थी लेने के लिए आवश्यक पोशंदत्रों प्रतान करता है हाला कि क्या आपने कभी इस बारे में सूचा है कि हमारे पाने पीने के आदफ हेल्दी है या नहीं कब और कैसे पाने पीना बहुत मायने रखता है क्योंकि यह आपके सरीर के पाचंतंत्र, मेटाबॉलिस्ट, हार्मोन आदे को प्रभावित करता है तो आईए जानते हैं स्वस्त तरीकों से पाने पीने के बारे में चार आवशक तत्यों के बारे में हलो फ्रेंट्स, आपका मेरी इस चैनल फूड क्यान पे स्वागत है यदि आपको ये वीडियो helpful लगे तो वीडियो को लाइक, शेर और कॉमेंट जरूर करें और यदि आप मेरी चैनल पे नए हो और ऐसे ही अन्य जान करें जानना चाहते हो तो प्रिस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें सुबर उठकर सबसे पहले पाने पिए जिसे हाई रूविड में उशा पान कहा जाता है सुष्च लेने के लिए विप्ति को गर्म पाने या तामबे का पाने पीना चाहेगे इस आदत से आपको और विशुसने लाप में देगे खाना के तुरंत पानी न पिए अगर आप खाने के तुरंत बात पानी पिएंगे तो आपका खाना धीरे धीरे पचेगा मेटापॉलिस्म वर भावित होगा और बाच्छग अनगी कम हो जाएगी पानी हमेशा पैट कर पिए, पानी जल्दी जल्दी या खड़े होकर न पिए, पानी को जल्दी से गठ न करें, बलकि खुट कर करके पिए, पानी को प्लास्टिक की बोतल में भी नहीं भरे, ऐसा करने से प्लास्टिक में मौजद माइक्रो पार्टिकल्स की कारण कैंसर का ख भत्रा भी बढ़ जाएगा आए जानते हैं सुबह सुबह गुंगुना पानी पीने से क्या होता है रोज सुबह उटकर सबसे पहले गुंगुना पानी पीने से ब्लड प्रेशिट करंड्रोल में रहता है मसालि दार या ओइली खाना खाने से एसिडिटी हो सकती है अगर आप रोज सुबह पुंगुना पानी पीते हैं तो आपको एसिडिटी के समस्या नहीं होगी सुबह गर्म पानी पीने से सरीर की गंदगी पार निकल जाती है इससे कॉलेजन के उत्पादन को रावा मिलता है और इसके हैर्टी रहती है गर्म पानी पीने से मेटाबॉलिजम तेज काम करने लगता है जिससे सरे के एक्स्ट्रा फैट को तोड़ने में मदद में सकती है